पेस्टिसाइट्स का लोगों की सेहत पे क्या असर होता है ये जानने के लिए हमारी टीम ने पंजाब को चुना क्यूंकि पंजाब का एरिया भारत का दो प्रतिशत मात्र है लेकिन यहाँ देश में इस्तिमाल होने वाले पेस्टिसाइट्स का हिस्सा देश का 15 से 18 प्रतिशत है आखिर इतनी भारी मात्रा में ये जहरीले पेस्टिसाइट्स क्यों छिड़के जा रहे हैं इसका जवाब दिया खुद एग्रिकल्चरल प्रड़क्स के विक्रेता सुरेंद्र महेश्वरी जी ने साथ सतर ग्राम कर देते हैं तो इतनी अवर्डोज पढ़ती है कंपनीों ने आर्र इसे दोड़ लगा रखिया है सुरंदर जी आपके 80 लिटर होगे आप 20 लिटर और बेच दो तो आपको गुरप्रीत एक समाच सेवक है अपने आसपास के गाउं में लोगों की लगातार गिर्ती सेहत दे गुरप्रीत ने एक सर्वे किया पूरी फूर्ट चेन में पेस्टी साइड भुश चुके हैं सुबा जहर चिर्का जाता है शाम को सबजी आपके बरतन में होती है बनने के लिए ये जो सिनेरियों गए ये पूरे पंजाब का है पंजाब के हजारों गाउं में यही हाल है लोगों की सेहत लगातार गिर रही है पहले तो कोई घर ले वर जाद भी को सुनते थे कैंसर है अभी तो हरे एक दुनिया से कैंसर के मिले जाई हालात इतने खराब हैं कि राजिस्तान के बीकानेर जिले के एक चारिटेबल कैंसर अस्पताल जाने के लिए पंजाब से ट्रेइन चलती है भटिंडा से बीकानेर जाने वाली इस ट्रेइन को कैंसर ट्रेइन कहा जाता है यह कैंसर ट्रेइन कितने बज़े आएगी? वह नहुदस तक आएगी है पूरी काड़ी में कैंसर की मरीज होते है मतलब के जब हम जार्ट्रेशन किराते हैं, तो उसमें बहुत जादा सीरियस मारीज होते हैं, वो भी कैंसर के होते हैं, कोई यूसमें चॉब वाला आत्मी होता, जोमुखर। मेरी छाती में गांठें हो गई फिर पूरे शरीर में गांठें ही गांठें हो गई ससुराल वालों ने मुझे मेरी मा के पास छोड़ दिया मेरी मा बहुत तकलीफ से मेरा इलाज करा रही है